Hi, this is Amir sir, welcome to Karishmatic Marketer. आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर कोई startup बिजनेस है उसके लिए कौन सा प्लेटफॉर्म बेस्ट होता है, Social Media या फिर google ads. ठीक है, तो देखिए सबसे पहले अगर हम बात करते हैं कि जो startup होते हैं उनकी क्या प्रॉब्लम होती है कि उनको बजट की सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। ठीक है, तो कम बजट में उनको जो है कि अपने बिजनेस को प्रमोट भी करना है और सेल्स भी लाने हैं। ठीक है, तो उसके लिए कौन सा प्लेटफॉर्म जो है कि बेस्ट होगा, google ads या फिर Social Media. तो देखते हैं, पहले सबसे पहले बात करते हैं google ads का। तो google ads में क्या होता है कि जो बहुत सारे ऐड होते हैं, आपके वीडियो एड्स भी होते हैं, शॉपिंग एड्स होते हैं, डिस्प्ले एड्स होते हैं, ppc एड्स होते हैं, मतलब सर्च एड्स होते हैं। लेकिन जो सब जो सबसे ज़्यादा फेमस एड्स है वो है आपका pay per click एड्स। ठीक है, तो pay per click एड्स क्या होता है, इसमें ये इसमें क्या होता है कि जो जितना कस्टमर आप आपके एड्स पे क्लिक करता है उतना आपको पे करना पड़ता है। लेकिन इससे क्या होता है कि ये जो ऐड होता है वो जो है कि लीड जनरेशन लीड जनरेशन के लिए सबसे बेस्ट होता है। लेकिन इस इस ऐड से आपको जो है कि ब्रांडिंग नहीं मिल पाती है। ठीक है, आपके बिजनेस की ब्रांडिंग नहीं हो पाती है। तो अगर अगर हम ब्रांडिंग की बात करें तो google जो है कि डिस्प्ले ऐड जो है कि मतलब दिखाता है कि डिस्प्ले ऐड से ब्रांडिंग होती है। ठीक है, हालांकि google ads जो है कि ठीक है ब्रांडिंग होती है डिस्प्ले ऐड से, लेकिन इससे क्या होता है ना कि ब्रांड अवेयरनेस तो बनेगा, ठीक है, लेकिन कस्टमर जो है ना इंगेज नहीं हो पाता है इससे। ठीक है, तो इसलिए जो है कि कस्टमर को इंगेजमेंट के लिए हम जो है कि Social Media का यूज़ करते हैं। ठीक है, तो ब्रांडिंग के लिए google जो है कि डिस्प्ले एड्स शो करता है। तो डिस्प्ले एड्स ऐसा एड्स होता है जिसमें जिससे कि आप अपने बिजनेस को ब्रांड अवेयरनेस बढ़ा सकते हो अपने बिजनेस का। ठीक है, लेकिन इससे क्या होता है कि कस्टमर से हम आप इंगेज नहीं हो पाते हो। ठीक है, तो उससे के उसके लिए हम जो है कि Social Media पर आते हैं कि Social Media में कैसी आ, मतलब क्या क्या स्ट्रेटेजी है इसकी। तो Social Media एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसमें जो है कि आपको बहुत सारे ऐड मिलते हैं जिससे कि आप अपने बिजनेस को प्रमोट कर सकते हो। जैसे कि आपका रीच एड्स है, ब्रांड अवेयरनेस एड्स है। अगर आप ट्रैफिक वेबसाइट ट्रैफिक एड चलाना चाहते हो, अगर आपकी वेबसाइट है तो आप जो है कि ट्रैफिक एड चला करके अपने कस्टमर को विजिट करा सकते हो अपने वेबसाइट पे। ठीक है, जिससे सेल्स भी जो है जनरेट हो सकते हैं। ठीक है, इसमें भी जो है कि बहुत सारे आ, मतलब कन्वर्जन एड्स होते हैं, लीड जनरेशन एड्स चलते हैं इसमें भी। ठीक है, तो देखा जाए तो जो facebook ads है इसमें क्या है कि आप अपने बिजनेस को बेटर में प्रमोट कर सकते हैं, आ, आ, मतलब कम पैसे में। ठीक है, कम बजट में जो है कि आप अपने बिजनेस को प्रमोट कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन जहाँ तक अगर आपको डायरेक्ट सेल्स चाहिए, ठीक है, ब्रांडिंग नहीं चाहिए तो google बेस्ट है। लेकिन क्या है कि google में जो है कि आपका अगर बजट होना चाहिए उसके लिए। ठीक है, तो लेकिन कोई आप ही सोचो, जो अगर आपकी बिजनेस अगर नया है तो उसके लिए सबसे मेन मेन चीज़ क्या होती है, उसकी ब्रांडिंग। ब्रांडिंग सबसे पहले आती है। तो ब्रांडिंग जो है कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है बिजनेस के लिए। तो ब्रांडिंग के लिए Social Media बहुत बेस्ट बेस्ट ऑप्शन है जिसमें facebook और Instagram आते हैं। ठीक है, तो अगर जैसे example ले ब्रांडिंग कैसे अगर इंक्रीज़ कराना है तो जैसे example ले रहे हैं पेस्ट कंट्रोल का अगर बिजनेस है आपका, या फिर कार वॉशिंग का बिजनेस है, या फिर अगर फैसिलिटी मैनेजमेंट सर्विस आप प्रोवाइड कराते हो, तो आप उसके लिए क्या करते हो, आपको जो है कि ब्रांडिंग के लिए जो है ना facebook पेज में बिजनेस पेज बनाना है। ठीक है, आ, उसके बाद से आपको जो है कि उस पेज को जो है ना प्रमोट कराना है, उसका ऑप्टिमाइज़ करके अच्छे से उसको प्रमोट कराना है, ठीक है। पेज लाइक्स वगैरह जो है कि इंक्रीज कराना है। फिर आपको जो है कि अगर ज़्यादा अगर जो है कि आपको ऐड चला अवेयरनेस कराना है तो आप ब्रांड अवेयरनेस ऐड चलाइए, ठीक है। अगर वीडियोज़ भी अगर आप बना सकते हो तो वीडियो बना करके आपको उसको प्रमोट करिए, है ना। तो जो इससे क्या होता है ना कि जो मतलब ब्रांडिंग होती है इससे आपको बिजनेस पे Social Media के द्वारा, ठीक है, और इंगेजमेंट भी आते हैं उस पर। लेकिन google ads में क्या होता है कि इंगेजमेंट नहीं आ पाते हैं। इसमें क्या होता है कि इसमें आपको जो है कि बेस्ट रिजल्ट मिलेगा लीड्स के लिए। मतलब अगर आपको जो है कि डायरेक्ट सेल्स चाहिए बिना ब्रांडिंग के, तो ये जो है कि आपका ppc बहुत ही बेस्ट बेस्ट ऑप्शन है आपके लिए। लेकिन उसके लिए आपको बजट, आपके पास बजट होनी चाहिए, ठीक है। लेकिन अगर आपको ब्रांडिंग कराना है आपके बिजनेस को, तो जो है कि आपको जो है क्या करना होगा, Social Media का यूज़ करना ही होगा, ठीक है। तो अगर मैं एग्जाम अगर मैं आपको example दिया था, तो अगर आपको जो है पेस्ट का बिजनेस है तो उसको जो है कैसे <clears throat> अगर हम प्रमोट करें, है ना, कैसे जो है कि सेल्स वगैरह, हमें सेल्स भी चाहिए और उसका प्रमोशन भी चाहिए, तो इसके लिए बेस्ट स्ट्रेटजी क्या होगी। तो देखिए, अगर आपको पेस्ट का बिजनेस है या फिर कार वॉशिंग का हो, ठीक है, या फिर जो है कि कार कार वॉशिंग का हो या फिर फैसिलिटी मैनेजमेंट का हो, ठीक है, तो उसके लिए क्या करना होगा कि जिससे कि आपको सेल्स भी है और आपको जो है कि प्रमोशन भी हो। तो सबसे पहले आप क्या करें कि जो भी आपकी Social Media साइट है, जैसे facebook हो गया है ना, उस पर आप एक बिजनेस पेज बनाओ, ठीक है। उसको जो है पेज को अच्छे से ऑप्टिमाइज़ करो, एक जो है कि मतलब प्रोफेशनल लगे, फिर उसको जो है कि पेज को प्रमोट करो ताकि जो है कि उस पर लाइक्स वगैरह आए, ताकि जो है कि अगर कोई कस्टमर आता भी है तो थोड़ा ट्रस्ट बढ़े, ठीक है। फिर जो है कि आपको जो है कि उससे क्या करना है कि इंगेजमेंट ऐड चलानी है ताकि कस्टमर इंगेज हो, ठीक है, आपके ब्रांड के बारे में जाने। फिर ब्रांड अवेयरनेस ऐड भी अगर आपको चलाना है तो आप उसको चला दीजिए, ठीक है। तो इससे क्या होता है कि मतलब आपकी वेबसाइट, आपकी जो है ना जो बिजनेस है उसके बारे में लोग जान जाएंगे उस एरिया में, ठीक है। जैसे अगर दिल्ली में चलाना है तो दिल्ली का आप लोकेशन डाल दीजिएगा, ठीक है। उसके साथ साथ आप जो है ना अगर आपको सेल्स भी चाहिए, लीड चाहिए आपको, तो आप जो है ना google ads चलाओ, ठीक है। google ads में जो है कि आपको क्या होगा कि जब स्टार्टिंग में आप पहले दूसरे महीने आपको प्रॉब्लम हो गई, ठीक है, लेकिन तीसरे महीने से आपको जो है ना लीड जो है कि अच्छी आने लगेगी। तो इससे क्या होगा कि आपकी जो है ना जो <clears throat> Leeds भी आएगी प्लस आपकी ब्रांडिंग भी होती रहेगी, ठीक है। तो ये जो है कि बेस्ट स्ट्रेटेजी है आपके, अगर पेस्ट का बिजनेस है या फिर कार वॉशिंग का हो या फिर फैसिलिटी मैनेजमेंट का हो, ठीक है। तो ये जो है कि बेस्ट ऑप्शन है आपके लिए। तो ठीक है, ओके। अगर आपको जो है वीडियो अच्छी लगी तो आप जो है कि इससे आप हमारे वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें चैनल को। ओके।